हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल तार्किक ज्ञान पर। अगर आपको चाहिए तर्क पर आधारित ज्ञान तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और पाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन। तो चलिए यहाँ पर हम reasoning के कुछ repeated question डिस्कस करेंगे यहाँ पर, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अक्सर रिपीट होते रहते हैं। एक या दो क्वेश्चन तो इस ऐसे क्वेश्चन से आते ही आते हैं, चाहे जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, अगर उसमें reasoning का पार्ट है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करेंगे यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन से। यहाँ पर देखिए, आपको हमने बताया था आपको कोडिंग मतलब जो कोड होते हैं ना अल्फ़ाबेट के, वो आपको लर्न होने चाहिए। अगर नहीं लर्न है, नहीं याद है तो उनको पहले याद कर लें, तो इससे बहुत हेल्प मिलती है इसमें। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले, देखिए ssc CGL 2014 और 2016 जो टीयर वन है उसमें पूछा गया है। तो पहले क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, ये लिखा है फ्लावर, और यहाँ पर देखिए ये किस तरह के से इससे संबंधित है। तो यहाँ दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं, ज़रूरी नहीं कि ये वाला इसी से संबंधित हो, ये वाला वर्ड इससे भी संबंधित हो। अगर इस वाले से संबंधित है तो इससे संबंधित दूसरा कोड आपको निकालना पड़ेगा, और अगर इससे ये वाला संबंधित है तो इस वाले से संबंधित दूसरा यहाँ पर निकालना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए एफ देखिए सबसे पहले हुआ है तो एफ लास्ट में आया है, पहले इससे मैच कर लेते हैं। फिर एल है, फिर एल देखिए सेकंड लास्ट हो गया, मतलब ये मैचिंग कर रहा है। ओ है, ओ यहाँ पर डब्लू डब्लू ऐसे मैच कर रहा है ना, तो इसको बहुत ही जल्दी हम कर सकते हैं, मतलब इसका उल्टा लिख दिया है बस। तो यहाँ पर फ्रूट्स को उल्टा कर दीजिए, एफ फर्स्ट है तो एफ लास्ट में जाएगा और जो लास्ट है वो सबसे पहले आएगा, है ना। तो इसका उल्टा कर दीजिए, उल्टा सारे मतलब जो पहला लेटर है उसको लास्ट में और जो लास्ट है उसको सबसे पहले, मतलब S T I U R F. तो S T I, S T I के बाद देखिए एस टी आई किस किस में है, यहाँ पर एस टी आई थर्ड वाले में है और यू आर एफ मतलब सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही बन जाता है। तो अगले प्रश्न पर बढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है डी ई एफ, ठीक है, यहाँ ई एफ डी है, तो डी फर्स्ट था लास्ट हो गया, तो एफ फर्स्ट है लास्ट एफ हो जाएगा, ठीक है। तो दो ऑप्शन में एक बनेगा, या तो बी या तो डी। अब आगे चेक कर लेंगे, ई बीच में है तो ये पहले आ गया, तो इसमें जी बीच में था तो ये पहले आ जाएगा, ठीक है। तो जी देखिए शुरुआत में किस में है, इस वाले में है, तो ये वाला ऑप्शन आपका सही बन जाएगा। थर्ड क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। यहाँ पर rrb ग्रुप डी में पूछा गया क्वेश्चन है 2018 में जो पेपर हुए थे।
A Z B C Y D, तो ई एक्स एफ का किससे संबंधित होगा? तो यहाँ पर पहले हम देखिए, पहले इन दोनों का मैच करेंगे, अगर कोड बन रहा है तो आगे सो इससे संबंधित निकालेंगे। तो ए सी आया है, देखिए कैसे आया होगा, और यहाँ पर जेड वाई आ गया। तो देखिए ए से सी कैसे आया होगा, ए में हमने टू प्लस किया मान लीजिए, ठीक है, और बी में कितना प्लस किया होगा टू, तभी तो डी आया ना। लेकिन बीच में जो जेड है ये वाई से कैसे संबंधित हुआ, इसमें माइनस वन हुआ है, तो ऐसे इसमें कर लीजिए। ई का कोड फाइव होता है, प्लस टू करेंगे तो कितना आएगा, जी आएगा सेवन। एफ का भी ऐसे ही प्लस टू करेंगे एच आ जाएगा, है ना। और एक्स में वन माइनस करेंगे तो एक्स में यहाँ पर वन माइनस करने पर क्या आएगा, डब्लू आएगा, मतलब वन पीछे काउंटिंग करेंगे। तो जी डब्लू एच कौन सा विकल्प बन रहा है, ए वाला विकल्प यहाँ पर सही बन रहा है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम आपको एकदम डिटेल में बेस बता रहे हैं इसका, ठीक है। अगर आपकी थोड़ी बहुत तैयारी है तो ये आपको ऐसे ही समझ में आ रहा होगा, लेकिन अगर आप नए जुड़े हैं तो इसी बेस पे मैं आपको समझा रहा हूँ। और अगर आपका कोई भी साथी है तो आप उसे भी चैनल को शेयर करके उसे भी बोल दीजिए, वो सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है four number, Y T O Z, Y T O J X S N I. तो यहाँ पर देखिए कैसे संबंधित होगा, देखिए वाई एक्स, ठीक है। अब देखिए चाहे ऐसे समझ लीजिए एक्स से वाई आया, वाई से एक्स, मतलब वाई में एक कम किया तभी तो एक्स आया, वन माइनस किया। टी के पहले एस आता है, इसमें भी वन माइनस, ओ के पहले एन आता है, इसमें भी वन माइनस, और जे के पहले आई आता है, इसमें भी वन माइनस। तो हमें पता चल गया क्या होगा, डब्लू में हम वन माइनस करेंगे तो डब्लू में जब वन माइनस करेंगे तो क्या आएगा भाई, डब्लू का हमने बताया था आपको तेरह होता है, कैसे याद किया था, डब्लू ऐसे है, अगर इसको हम ऐसे, सॉरी तेरह नहीं तेईस, वो एम का तेरह था ना, तो एम तेरह होगा और डब्लू तेईस, अगर इसको हम ऐसे घुमा दें तो ऐसे बन जाएगा। डब्लू लास्ट में आता है तो ट्वेंटी थ्री है, एम पहले आता है तो उसका थर्टीन होगा, तो यहाँ पर थर्टीन में वन करेंगे ट्वेल्व आएगा, है ना, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, एक एक कम हो रहा है। तो यहाँ पर क्या आएगा, डब्लू में एक हम कम करेंगे ना, तो क्या आएगा, यू आएगा, सॉरी we आएगा, यहाँ पर वी आ गया। अब वी से देखिए, वैसे तो ऑप्शन अगर चेक करें तो पहला पहले ही मिल गया, या आगे भी चेक कर सकते हैं। आर का अट्ठारह होता है, एक कम करेंगे तो सत्रह आएगा, सत्रह अब किसका होगा यहाँ पर, क्यू का होता है, तो इसका मतलब यही ऑप्शन आपका क्लियर हो रहा है, ए वाला ऑप्शन यहाँ पर सही बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है।